जी जो इस तरह से दिया गया है एक group फॉर्म करता है इस binary operation स्टार की हेल्प से, और स्टार जो है ये binary operation ये डिफाइन किया गया है इस तरह से, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो हमें बताना है inverse element of 2 3 जो कि सेट जी से आ रहा है। तो अगर हम किसी एलिमेंट के इनवर्स की बात करें तो उससे पहले हमें आइडेंटिटी के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि विदाउट आइडेंटिटी हम इनवर्स के बारे में बात नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक जी सेट दिया गया है जिसमें जो ऑर्डर पेयर है वो आ रहे हैं, और यहाँ पर जो है ए नॉन जीरो है और ए और बी ये दोनों ही दोनों रियल हैं। स्टार जो binary operation है, अगर दो ऑर्डर पेयर जिनको हम स्टार की हेल्प से ऑपरेट करते हैं तो ये क्या होता है, फर्स्ट टू मल्टीप्लाई हो जाते हैं और फिर जो बीच के पार्ट हैं बी सी प्लस डी, इस तरह से ये एक order pair, new order pair form करते हैं। तो हमें बताना था कि 2 3 का इनवर्स क्या होगा। तो सबसे पहले इन identity element के बारे में बात करते हैं। identity element क्या होता है कि अगर ए कोई एलिमेंट है और इसको आइडेंटिटी के साथ ऑपरेट कराएं तो ये सेम एलिमेंट को रिटर्न करता है। यानी कि यहाँ पर हम कोई ऑर्डर पेयर लेंगे, यानी कि सपोज करो जैसे मैं एक्स वाई ले लेता हूँ, ऑर्डर पेयर एक्स वाई, और identity element को मैं यू वी ले लेता हूँ और स्टार के हेल्प से इसको ऑपरेट कराता हूँ, तो मुझे सेम एलिमेंट यानी कि एक्स वाई मिलेगा। और दो ऑर्डर पेयर किस तरह से यहाँ पर डिफाइन किए गए हैं, फर्स्ट मल्टीप्लाई हो जाते हैं यानी कि X U comma U Y plus V equal to, ये न्यू ऑर्डर पेयर बना और ये इक्वल टू होगा एक्स वाई के। अब दो ऑर्डर पेयर हैं, दो इक्वल हो, इक्वल हैं, तो यानी कि उसके एलिमेंट्स यानी कि कंपोनेंट्स इक्वल हैं, एक्स इक्वल टू एक्स, तो ये इम्प्लाई करता है एक्स कॉमन लिया u minus one equal to zero, और यहाँ पर बता रखा है कि जो एलिमेंट आप लेंगे उसका फर्स्ट एलिमेंट यानी कि एक्स कोऑर्डिनेट जीरो नहीं हो सकता है। इसका मतलब हुआ x not equal to zero implies that u minus one equal to zero, इसका मतलब हुआ u equal to one. यानी कि जो हमने identity element माना है u v, इसका मतलब हुआ हमारा जो फर्स्ट ऑर्डिनेट जो है वो वन है, यानी कि फर्स्ट एक्स कोऑर्डिनेट हमारा वन है। फिर हम सेकेंड कंपोनेंट को रिलेट कराते हैं जो होगा u y plus v equal to y. हम सेम इसमें भी y को एक साइड कर लेते हैं तो हम y कॉमन लेंगे तो u minus one plus v equal to zero.
क्योंकि हमारा जो है u जो है वो वैल्यू उसकी वन है, तो वन माइनस वन ज़ीरो हो गया है, zero plus v equal to zero, इसका इम्प्लाइज करता है v इक्वल टू ज़ीरो, यानी कि अब हमें जो एलिमेंट uv था वो हमें पता चल गया है, uv की जो वैल्यू है वो वन कॉमा ज़ीरो है, यानी कि identity element मिल गया है। अब हम इनवर्स निकालेंगे टू थ्री का, तो टू थ्री का जो इनवर्स है वो हम मान लेते हैं एक्स वाई है, मान लिया हमने इसका इनवर्स एलिमेंट एक्स वाई है, तो इनवर्स प्रॉपर्टी के हेल्प से हम ये लिख सकते हैं कि वो आइडेंटिटी फॉर्म करेंगे दोनों के ऊपर अगर हम binary operation को ऑपरेट कराएंगे तो ये हो जाएगा two x comma three x plus y equal to one comma zero, दो ऑर्डर पेयर फिर से इक्वल हैं, तो इसका मतलब हुआ two x equal to one implies करता है ये एक्स इक्वल टू हाफ और three x plus y equal to zero, ये यहाँ पर क्या इम्प्लाई करता है, एक्स का वैल्यू हाफ है तो ये three by two plus y equal to zero, ये इम्प्लाई करता है y equal to minus three by two, यानी कि जो इनवर्स एलिमेंट है वो हमारा आ जाता है half minus three by two. अब देखते हैं हमारा कौन सा ऑप्शंस इस को दे रहा है half minus three by two, option C आ रहा है तो वो करेक्ट होगा।